चलिए देखिए, बात करते हैं energy of satellite. जरा समझिएगा, सैटेलाइट एक तो अर्थ सरफेस के ऊपर होता है, अर्थ उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। जब आप किसी फोर्स के अंडर वर्क करते हैं, काम करते हैं, तो आपके पास कौन सी एनर्जी होती है? पोटेंशियल होती है, यानी earth is sorry satellite is having potential energy. दूसरी बात, सैटेलाइट मूव कर रहा है तो सैटेलाइट के अंदर कौन सी एनर्जी होगी? तो काइनेटिक भी होगी। दो प्रकार की एनर्जी होती है। हम यहां पर जो सैटेलाइट लेके चल रहे हैं वो क्लोज टू अर्थ लेके चल रहे हैं, कि जो हमारा सैटेलाइट है वो वेरी क्लोज टू अर्थ है, उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। और बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है अभी बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो आप कहेंगे because satellite revolves in its orbit in the influence of the force of gravitation, वो ग्रेविटेशनल फोर्स के इन्फ्लुएंस में चक्कर लगाता रहता है, तो because force लग रहा है तो it is having potential energy. तो gravitational potential energy, gravitational potential energy satellite की यू से रिप्रेजेंट करते हैं। फार्मूला क्या होता है जरा बताइए, what is the formula for the gravitational potential energy of satellite of of any body? नहीं नहीं नहीं, आप पूरी बात बोलिए। Minus G M E M upon R E. H हमने नहीं दिया है, हमने हम हमने अर्थ सरफेस पे हैं तो हमने प्रूफ कराया था ना, minus G M E M upon R E, तो minus G M E M upon R E, ठीक है। ये है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी किसकी? Of satellite, of satellite. अच्छा, अब because satellite is revolving in the orbit and it is having velocity, तो it is having kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? It's kinetic energy, it's का मतलब सैटेलाइट, तो इसको के मान लेते हैं, हाफ एम वी क्या लिखेंगे हम? V naught square, because we take the orbital speed of satellite. V naught का फार्मूला आपने क्या पढ़ा है? अब मान लिया आपको नहीं मालूम, ठीक, देखिए ध्यान से, ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, हम नहीं जानते हैं, तो आप जानते हैं as M V naught square by R R बोले तो आर ई, क्योंकि we are satellite is very close to earth, is equal to G M E M upon R E square. देखो हमको एम we not square चाहिए ना, तो एक आर ई से एक आर ई काट दें तो एम we not square की वैल्यू डायरेक्ट एम एम का है कैंसिल करें हम, हमको तो एम चाहिए ना, तो एम we not square की वैल्यू क्या निकलेगी? G M E M upon R E. So K क्या निकलेगा, के की वैल्यू निकलेगी आपकी G M E M upon two R E, G M E M upon two R E. अब अगर टोटल एनर्जी निकालेंगे हम, टोटल एनर्जी ई लिखे दे रहे हैं ऑफ सैटेलाइट, तो इसको ई मान लो, you plus के, तो यू आप निकाल चुके हैं minus G M E M upon R E plus G M E M upon two R E. जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो minus G M E M upon two R E, ये टोटल एनर्जी ऑफ सैटेलाइट निकल के आई, minus G M E M upon two R E. तो आपने देखा कि ये टोटल एनर्जी ऑफ सैटेलाइट है, निगेटिव आ रही है, निगेटिव आ रही है। जरा समझिएगा, निगेटिव मतलब अभी भी वो अंडर the influence यानी अट्रैक्टिव फोर्स के अगेंस्ट वो काम कर रहा है। अब जरा देखिए ध्यान से, हमने ये हेडिंग डाली है बाइंडिंग एनर्जी। बाइंडिंग एनर्जी को हम कहते हैं हिंदी में बंधन से कट जाने वाली एनर्जी, जो बंधन मुक्त कर दे, यानी बंधन मुक्त कर दे मतलब जैसे कहते हैं व्यक्ति बंधन मुक्त हो गया, तो बंधन मुक्त हो गया मतलब जिसके किसी एनर्जी की, किसी व्यक्ति की एनर्जी जीरो हो जाए तो उसको क्या कहा जाता है, क्या कहते हैं? बेचारे बड़े अच्छे थे, बहुत अच्छा पढ़ाते थे, ऑनलाइन भी पढ़ाते थे, ऐसा कहते हैं ना, ठीक है। तो अब जरा समझिएगा, अगर ये सैटेलाइट इनफाइनाइट में जाता तो आर ई की वैल्यू क्या हो जाती? नहीं नहीं नहीं, इनफाइनाइट हो जाती ना। आर ई मतलब, आर ई का मतलब यहाँ रेडियस ऑफ अर्थ मत समझिए केवल, आर ई का मतलब होता है the orbit of the satellite in which the satellite is revolving around the earth. लेकिन it is very close to earth, very close भी थर्टी फाइव किलोमीटर, ये थर्टी फाइव थाउजेंड किलोमीटर, ये वेरी क्लोज हुआ। तो आप यहां लिखेंगे एज, एज ना लिखिए, if R E is infinity तो एनर्जी क्या हो जाएगी, जीरो। यानी कि अगर हम किसी भी सैटेलाइट की एनर्जी जीरो कर दें तो कहां चला जाएगा, इनफाइनाइट चला जाएगा, ठीक है। अब बताइए, अगर किसी के पास माइनस फाइव जूल एनर्जी है, माइनस फाइव जूल एनर्जी है और उसको आप प्लस फाइव जूल दे दीजिए तो उसकी एनर्जी कितनी हो जाएगी, जीरो। तो वो कहां चला जाएगा, इनफाइनाइट में चला जाएगा, ठीक है। यानी कि वही आपकी बाइंडिंग एनर्जी है, यानी binding energy is the energy given to the satellite by which it goes to the infinity, it leaves its orbit. अगर मुझे कहा जाए कि बाइंडिंग एनर्जी की डेफिनेशन क्या होती है तो हम क्या कहेंगे कि बाइंडिंग एनर्जी वो एनर्जी होती है जिसको देने पर सैटेलाइट अपनी ऑर्बिट को छोड़ के इन्फिनिटी में चला जाए। नहीं समझे? तो इसका मतलब अगर मैं यहां आपसे कहूं कि what is binding energy, तो आप क्या कहेंगे, plus G M E M upon R two R E. समझ में आई बात?
तो ये बाइंडिंग एनर्जी है। तो बाइंडिंग एनर्जी निकालने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा भाई, हम लोग निगेट हम लोग नेगेटिव पोटेंशियल से काम करते हैं, हम लोगों की एनर्जी नेगेटिव होती है, हमारा अपनी फैमिली के प्रति अट्रैक्शन रहता है हमेशा। हमको किसी ने प्लस एनर्जी दे दी जाकर के, अरे सब वो माया है, सब बेकार है, हमारी एनर्जी जीरो हो गई, हम हिमालय में चले गए, तपस्या करने चले गए, ठीक है। तो ये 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 क्या होता है, इसको कहते हैं बाइंडिंग एनर्जी हमको दे दी गई उतनी, ठीक है। खैर, तो ये आपकी बाइंडिंग एनर्जी हो गई जाकर के। ये किसकी है, सैटेलाइट की है, ठीक है। अब जो हमने आर ई लिखा है ना, इसको आप चाहें तो आर लिख सकते हैं हर जगह। भाई आप जिस ऑर्बिट में सैटेलाइट को घुमा रहे हो, वो जिस ऑर्बिट में घूम रहा है उसका रेडियस आप क्या मान सकते हो, आर मान सकते हो, ठीक है। अब लिखिए escape Energy, दोनों में बहुत माइन्यूट अंतर है, escape energy and escape velocity, escape energy and escape velocity. देखिए escape energy and escape velocity, जरा समझिएगा। अगर कोई बॉडी अर्थ सरफेस पे रखी है तो उसके पास कौन सी एनर्जी होगी, केवल ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी बस, because it is not moving in any orbit, वो मूव नहीं कर रही है, तो उसके पास केवल ग्रेविटेशनल एनर्जी होगी। तो उसको एस्केप कराने के लिए जो एनर्जी चाहिए, एस्केप बोले तो वो अर्थ के एटमॉस्फेयर को क्रॉस करके इन्फिनिटी में चला जाए, तो अगर वो एनर्जी दे दी जाए तो उसको हम कहते हैं escape Energy. ये लगभग बाइंडिंग एनर्जी ऑफ सैटेलाइट के बराबर ही वही चीज़ होती है, बस उसकी टोटल एनर्जी में काइनेटिक प्लस पोटेंशियल होती है, तो जितनी उसकी एनर्जी आई थी माइनस में उतनी प्लस में दिया था। और अर्थ सरफेस पे कोई बॉडी अगर रखी हुई है तो उसको जो हमने एनर्जी दी जीरो करने के लिए, वो उसकी escape Energy होती है। अंतर समझ में आ गया? मतलब वो भी बाइंडिंग एनर्जी है, लेकिन वो किसकी है, वो, वो उस बॉडी की है जो बॉडी अर्थ सरफेस पे रखी हुई थी, कह सकते हैं ना। तो यानी कि अगर हम कहें कि the potential energy the potential energy of the body on earth surface, earth surface earth surface पे किसी बॉडी की पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, क्या होती है बताइए? U is equal to minus G M E M upon R E की to R E, R E होती है, ठीक है। तो यही है एनर्जी उसके पास केवल, ठीक है। तो उसकी escape Energy क्या हो जाएगी, escape Energy क्या होगी? Plus G M E M upon R E. तो escape Energy और बाइंडिंग एनर्जी में अंतर समझ में आया? तो this is also the binding energy, लेकिन ये किसकी बाइंडिंग एनर्जी है? It is the binding energy of the body which is on the surface of earth, not moving in the orbit, it is not moving, ये सरफेस ऑफ अर्थ पे है, ठीक है। अब इस बाइंडिंग एनर्जी को कैसे दें? मैं बॉडी के पास गया, जाओ इन्फिनिटी में चले जाओ, अरे चले जाओ, क्यों नहीं जा रहे हो, तुम तो बहुत अच्छे हो, नहीं जाएगा ना, उसको लात मार के भगाना पड़ेगा, तो उसको वेलोसिटी देनी पड़ेगी ना। तो escape Energy देने के लिए जिस वेलोसिटी से बॉडी को हमें प्रोजेक्ट करना पड़ता है that is known as escape velocity, कह सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं मान लूं, <clears throat> ये नोट करिए फिर लिखवाएंगे, लिखिए the velocity given to the body, the velocity given to the body, the velocity given to the body to escape from the gravitational surface, to escape from the gravitational surface, escape बोले तो यहां से भगा देना, escape कर जाना, <coughs> gravitational surface is called escape velocity, escape velocity. अब देखिए आप उसको escape कराना चाहते हैं, यानी आपको escape करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए उसको, यानी कि आपने जो एनर्जी दी है वो half M V E square दी है। वी ई बोले तो escape velocity, वो किसके इक्वल होनी चाहिए? वो होनी चाहिए G M E M upon R E. तो वी ई की वैल्यू निकाल लो, वी क्या आएगा? G M E upon two R E under root. तो ये escape velocity की वैल्यू होती है। टू ऊपर ही तो है, हम्म सही बात है। अच्छा अच्छा, as G M E is equal to G R E square होता है, सो escape velocity की value under root two G R E होता है।
हाँ कांस्टेंट होती है, जी पर डिपेंड करती है ना। अब देखिए अगर हम टू है, जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट रख दें, R E six point three seven into ten power six रख दें, तो ये वैल्यू आती है eleven point two kilometre per second. यानी अगर कोई बॉडी ऊपर की तरफ eleven point two kilometre per second की वेलोसिटी से प्रोजेक्ट की जाए तो वो अर्थ सरफेस से एस्केप कर जाएगी। हाँ हाई वैल्यू है, बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू है भाई, ये संभव नहीं है। अभी ऐसे अगर संभव होता तो हम स्कूटर लेके ना चले जाते मून पे, ऐसे जाते, एक ऐसे स्लोप होता ब्रिज पे, हुर्र करके ऐसे कर देते चले जाते, नहीं जा सकते ना। इसीलिए तो ये वहाँ ले जाने के लिए हम इतने अधिक वो जो है रॉकेट, सैटेलाइट, लॉन्चिंग व्हीकल सब बनाते हैं, तो क्या लफड़ा है, इसी वजह से बनाना पड़ता है ना। <clears throat> लिख लिया। अब ये तो escape velocity है, वो आपकी ऑर्बिटल स्पीड थी, तो लिखिए relation between escape velocity and orbital velocity, relation between escape velocity escape velocity and orbital velocity, orbital speed लिख दो, वेलोसिटी लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए हमने अभी पढ़ा है कि एज ऑर्बिटल स्पीड का फॉर्मूला होता है under root G R E और escape velocity का फॉर्मूला होता है under root two G R E. तो अगर V E upon V naught करेंगे तो रूट टू आएगा, तो V E is equal to under root two V naught, यानी ये रूट टू टाइम्स होती है, रूट टू टाइम्स होती है। भाई एक छोटी सी बात समझिएगा, हमारा जो सैटेलाइट है वो ऑलरेडी और मोशन में होता है, उसकी वेलोसिटी अच्छी खासी होती है एट किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो थोड़ा उसकी डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी, वो भाग भागने की चांसेस रखता है, भाग सकता है वो तो। और यहाँ से अगर आपको हटाना है, यहाँ से ले जाना है आपको ग्रेविटेशनल फील्ड से, तो उसके पास मोशन नहीं है, उसको पहले तो वेलोसिटी दो उसको, यानी कि इसकी रूट टू टाइम्स दोगे तब ये एस्केप करेगा, ठीक है। कभी कभी आता है कि what is the reason of non sorry क्या absence of atmosphere on the moon surface, moon surface में एटमॉस्फेयर एब्सेंट क्यों है? देखिए हमारे यहाँ एटमॉस्फेयर प्रेजेंट क्यों है? हमारे यहाँ एटमॉस्फेयर इसलिए प्रेजेंट है कि भाई यहाँ की escape velocity होती है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड, यानी कोई भी चीज अगर यहां से प्रोजेक्ट की जाए तो उसको ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकेंड की स्पीड चाहिए, ठीक है। अब गैस को प्रोजेक्ट तो करोगे नहीं अपने आप, एटमॉस्फेयर का मतलब क्या होता है, गैसें चली जाए यहां से, ठीक है। अब यहां पर हमने जो मैक्सिमम टेम्परेचर हो सकता है वो टेम्परेचर बनाया जो हो सकता है, और यहाँ की जो हल, सबसे हल्के से हल्की गैस होती है हाइड्रोजन, उसको हमने उसकी वेलोसिटी देखी, उसकी वेलोसिटी इसके वेलोसिटी से बहुत कम थी। <clears throat> यानी कि इतने ज़्यादा टेम्परेचर में हल्के से हल्की गैस को भी इतनी वेलोसिटी नहीं मिल पाती है कि वो यहाँ से प्रोजेक्ट हो सके, तो इसीलिए यहाँ से एटमॉस्फेयर नहीं जाता है और हमारे चारों ओर एटमॉस्फेयर है। मून में इसकी वैल्यू शायद टू पॉइंट थ्री सेवन होती है, two point three seven kilometre per second, वो बहुत हल कम होती है, इसलिए ज़रा सा भी हीट होने पर वहाँ की गैसेस वहाँ से एस्केप कर गई होंगी, ठीक है। अभी हम मार्स पे जा कर के खोज कर रहे हैं, ठीक है। अभी हम गए, हमने सैटेलाइट भेजा, कुछ सफलता मिली नहीं मिली, क्योंकि हो सकता है वहाँ पर आ, हो सकता है कि वहाँ पर कहीं कोई जीवन हो, कुछ लोग हों वहाँ पर जिसको आप एलियन कहते हैं, हो सकता है, अभी हम जा नहीं पाए हैं, ठीक है। <clears throat> टू पॉइंट थ्री सेवन शायद होती है, हमको एग्जैक्ट याद नहीं है, ऐसे होती है, देख लीजिएगा कहीं पर लिखी होगी। इसीलिए वहाँ से वो बॉडी स्केप कर जाती है, मतलब गैसेज स्केप कर जाती है, ठीक है। अच्छा, अब एक लिखिएगा, ये है नहीं आपके यहाँ इसलिए उसको हम बात नहीं करेंगे, जरा समझिएगा। अभी हम जी एस एल वी की बात कर रहे थे, थोड़ी सी बात कर लेते हैं, वो है नहीं लेकिन लिख दीजिएगा, ठीक है। Launching of an artificial satellite around the earth, launching of an artificial satellite around the earth, ये है नहीं आपके यहाँ, ठीक है, मैं केवल हल्का सा आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। <clears throat> देखिए, दो चीज़ें हम जानते हैं। अर्थ सरफेस के पास जो ऑर्बिटल स्पीड का फार्मूला होता है वो under root G M E upon R E plus H होता है, हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया है आपको। और जो escape velocity होती है वो होती under root G M E upon two R E plus H, ऊपर टू होता है, two G M E upon R E plus H, ठीक है, ये होता है। <clears throat> अब जरा समझिएगा, यानी कि अगर आपको, जरा ध्यान से समझिएगा, अगर आपको स्पीड देनी है सैटेलाइट को, ऑर्बिटल स्पीड देनी पड़ेगी आपको इसमें, ठीक है। अब हमने मान लिया कि let v is the speed speed of satellite, satellite की ये स्पीड आपने v दी, ठीक है।
तो यहां तीन केसेस हैं। फर्स्ट केस समझिएगा, फर्स्ट केस क्या है, देखो ध्यान से। अगर आपने उसको जो स्पीड दी वो ऑर्बिटल स्पीड से कम दी, तो क्या वो ऑर्बिट में घूमेगा? नहीं घूम सकता ना। वो जो ऑर्बिट आप दे रहे हो ना, वो ऑर्बिट क्या करेगा, कम करते करते, यानी ये अर्थ है, इसका डायग्राम में डायग्राम बनाना नहीं, मैं केवल समझाने के लिए बना रहा हूं, ठीक है भाई। ये ये अर्थ है हमारी, मान लेते हैं, और ये ऑर्बिट है जिसमें कि आप उसको दे रहे हो, और आपने स्पीड दी ऑर्बिटल में लेकिन कम दी, ठीक है, तो क्या होगा, कम स्पीड से हाइट ज़्यादा हो जाएगी कि कम हो जाएगी? एक्चुअली में वो सॉरी वो घूम घूम पाएगा वो वो हाइट वाली बात छोड़िए, क्या ये ऑर्बिट में घूम सकता है? नहीं घूमेगा। वो क्या करेगा, धीरे धीरे अपनी ऑर्बिट कम करेगा, करते करते अर्थ में आकर के गिर जाएगा, ठीक है। तो पहला केस लिखिए, if v is less than v naught, v naught की वैल्यू हमने मालूम है orbital speed, then satellite, देखिए then the satellite moving in a parabolic path, satellite moving in the parabolic path, देखा, will come closer and closer to earth and finally fall on the earth. भाई आप उसको स्पीड उतनी दे नहीं रहे हो ना जितनी चाहिए उसको। हाँ, दूसरा केस लिखिए, दूसरा केस आपने उसको स्पीड ऑर्बिटल स्पीड के बराबर दे दी, तब तो समझ में आ गया कि आपने वही स्पीड दी है तो अपने ऑर्बिट में घूमता रहेगा। तो लिखिएगा then the satellite will revolve around the earth in the circular orbit. अब ये इसकी लिमिटिंग वेलोसिटी है, इसे कम कर दोगे तो closer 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 and fall on the earth. Third case लिखिए, थर्ड केस आपने क्या किया, आपने जो वेलोसिटी दी है वो ऑर्बिटल से ज़्यादा दी है और एस्केप से कम दी है। हम वैल्यू नहीं लिख रहे हैं, मैंने ऑलरेडी लिख दिया है ऊपर। ऑर्बिटल से ज़्यादा दी है और एस्केप से कम दी है, तो लिखिए it revolve in the elliptical orbit, ये एलिप्टिकल ऑर्बिट में मूव करने लगता है, elliptical orbit with with earth at one of the focus of the orbit, with earth at one of the focus of the orbit.
फोकस होगा। जरा समझिएगा, यानी कि ये आपका सैटेलाइट है, ये याद करना है आपको, थोड़ा सा मेमोराइज रखना है। ये आपका सैटेलाइट घूम रहा है ऐसे ऑर्बिट में ऐसे, ठीक है, और ये फोकस है, तो यहां पर ये फोकस वाले दो हैं, अर्थ वाले यहां पर है, ठीक है। तो जब सैटेलाइट अर्थ के नज़दीक से गुजरता है तो उसकी स्पीड बढ़ जाती है और दूर जाता है तो उसकी स्पीड कम हो जाती है, लेकिन वो लगातार घूमता रहता है। अब वो ऑर्बिटल स्पीड है ना, तो हाँ, तो हम हम जिस ऑर्बिट में उसको रिवॉल्व करेंगे, करना चाहते हैं, उस ऑर्बिट के बारे में बात कर रहे हैं ना भाई। एक ही ऑर्बिट में हम हर कंट्री के सैटेलाइट थोड़े भेजेंगे, जहां हम भेजना चाहते हैं उसकी बात मैं कर रहा हूं, ठीक है। तो लिखिएगा, क्या लिखा, satellite in the move in the elliptical orbit and sent at one of the focus of the orbit, ठीक है। नीचे इसमें लिखिएगा the speed of satellite varies, the speed of satellite varies, it slows down as it gets farther from the earth surface. F A R T H E R, farther, दूर दूर जब जाता है तो स्लोज डाउन होता है, and speeds up when it approaches to earth, जब अर्थ के नज़दीक पहुंचता है तो उसका स्पीड कम हो जाता है। यानी यहां पर जब वो चलता है यहां पर तो फास्टेस्ट हो जाता है, और जब यहां पर वो चलता है तो स्लोवेस्ट हो जाता है, स्लोवेस्ट हो जाता है। समझ में आ गया? और तीसरा आपने उसको स्पीड दे दी, तीसरा आपने उसको स्पीड दे दी escape velocity के बराबर, तो सॉरी नेक्स्ट फोर्थ ना, तीसरा नहीं चौथा, अगर आपने escape velocity के बराबर दे दी, हम्म तो लिखिएगा हाँ, then the satellite move in the parabolic path and would escape never to return. Parabolic path में जाकर के बाहर चला जाएगा, मतलब पैराबोलिक पाथ पे घूमता हुआ बाहर चला जाएगा, ठीक है, लिख लिया। और अगला केस है, अगर v आपने escape velocity से भी ज्यादा कर दिया तो हाइपरबोलिक पाथ पे जाकर के वो चला जाएगा। तो satellite moving on the hyperbolic path would escape. समझ में आ गई बात?
अब ये प्रैक्टिकली हम नहीं बता सकते, ठीक है, प्रैक्टिकली देखा गया है उसको कि वो हाइपरबोलिक पाथ पे ऐसे ऐसे चला जाता होगा, ऐसे घूमता हुआ चला जाता होगा। हाइपरबोलिक क्या होता है, एक ऐसे होता है, ऐसे होता है, ऐसे और ऐसे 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 करता हुआ चला जाता होगा, ठीक है, हाय दैया हाय दैया करता हुआ ऐसे ऐसे चला जाता होगा, ऐसे होता होगा, क्या किया जाए, ठीक है। खैर अब एक जानकारी और दे दे, अभी हम जी एस एल वी की बात में बाद में हमने पी एस एल वी लिखा था, ठीक है, तो थोड़ा सा पी एस एल वी के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, और इसका क्या यूज होता है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखो ध्यान से, P S L V, P S L V polar satellite, polar satellite launching vehicle. जरा समझिएगा, जो हमारे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट थे थे मतलब हैं, वो कहाँ पर लॉन्च किए जाते हैं? इक्वेटोरियल प्लेन पर, वो लगातार वहीं पर रहते हैं। जो हमारे पोलर सैटेलाइट हैं वो पोल के चारों ओर ऐसे रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। जो जी एस एल वी हैं वो तकरीबन पैंतीस हजार किलोमीटर होते हैं, ठीक है, तकरीबन निकाला है अभी हमने वैल्यू। अब वो अलग अलग कंट्री को अलग अलग हाइट डिवाइड की होगी, पैंतीस हज़ार छत्तीस हज़ार ऐसे कुछ दी हुई होगी, ठीक है। और ये हमारे जो होते हैं वो सौ डेढ़ सौ किलोमीटर पे होते हैं और ये पोल के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। जरा समझिएगा, ये हमारी है अर्थ, ठीक है, और ये है आपका पोल, ये है आपका इक्वेटर। हमारा जो सैटेलाइट है वो पोल के चारों ओर चक्कर लगा रहा है और अर्थ ऐसे घूम रही है। अब देखिए, अब इस अर्थ को घुमाए कैसे, ग्लोब वगैरह हो तो घुमा दें, खैर हम बता रहे हैं, ऐसे हवा में घुमा देते हैं और क्या किया जाए, चलो हम अपने डस्टर को घुमा देते हैं। देखो अब क्या किया है, जैसी अर्थ वैसे काम चलेगा ना। ये हमारा नॉर्थ साउथ है और ये अब देखिए ये ऐसे हमारा, अच्छा ये जो हमारा सैटेलाइट है ना, एक खास बात, एक तो बहुत कम हाइट पे होता है और एक दिन में कई चक्कर लगाता है। अब देखो ये एक चक्कर लगा रहा है, ठीक है, और अर्थ पता थोड़ा चौबीस घंटे में घूमती है ना, अर्थ थोड़ा घूमी फिर से चक्कर लगाया, अब दोबारा चक्कर लगाया तो क्या उसी जगह पे रहेगा ये? भाई ऐसे घूम रहा था ना, अर्थ घूमी ऐसे घूम रहा है, अर्थ घूमी ऐसे घूम रहा, अर्थ घूमी, तो क्या हो रहा है, ये अर्थ के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, अर्थ घूमती जा रही है ऐसे, तो क्या एक ही जगह पे रहेगा? तो हमने क्या कर दिया, इसमें कैमरे लगा दिए बहुत सारे, बहुत सारे मतलब हाई जूम वाले कैमरे लगा दिए। तो जहां पे अर्थ के चारों ओर उसने क्या किया, उसने जो है हमको इमेज भेज दी, ठीक है। हमको ये मालूम है कि किस दौरान ये हमारी कंट्री के ऊपर से निकला, कितने चक्कर लगाया। तो हमने उस कैमरे से कैप्चर किया कि इसने हम जो कैप्चर करके हमने देखा कि उसमें हरियाली हरा हरा कुछ दिखाई पड़ रहा था। तो हम ज्योग्राफी के आइडिया से लगा दिया कि ये हरा जो पार्ट है ये हमारे जंगलों का पार्ट है। तो हमने बता दिया कि भाई इतना परसेंटेज हमारी कंट्री का एरिया जंगल है, ठीक है। ग्राउंड में भी हरा हरा कुछ दिखाई पड़ा, तो हमने कहा यहाँ यहाँ पार्ट्स में इतने पोर्शन में हमारे यहाँ जो है वो हमारे यहाँ जो सब्जियाँ या जो है मतलब इरिगेशन हो रहा है, ठीक है। तो एक तो ये तरीका हो गया। दूसरी बात, लगातार हम उसको चक्कर लगा रहे हैं तो उससे हमको ये मालूम होगा कोई इंक्रो इंक्रोचमेंट तो नहीं हो रहा है दूसरी कंट्री। अब वो जब चक्कर लगा रहा था तब पता लगा चाइना सामने आ गया, <clears throat> तो हम पता ले गए पता लगा ले गए कि ये चाइना के जिस एरिया का ये पिक्चर भेजा है इस एरिया में कुछ गड़बड़ सड़बड़ बना हुआ है। जूम करके देखा तो वहाँ कुछ उनके सैनिक अड्डे मिले थे, बोले अरे ये तो हमारे यहाँ कब्जा कर लिया इसने। तो हमने ये पिक्चर भी देख ली। तो हम फोटोग्राफ उससे जो है फाइंड करके अलग अलग लोकेशन की फोटोग्राफ ले सकते हैं। अच्छा, हमने एक और काम किया इसमें, इसमें हमने बहुत सारी रेज लगा दी हैं जो लगातार रेज भेजती हैं अंदर, ठीक है। अब एक रे हमने लगाई जो लोहे से टकरा करके वापस आ जाएगी, अगर लोहा मिलेगा तो टकरा के वापस आ जाएगी, ठीक है, और नहीं मिलेगा तो आर पार चली जाएगी रेज। अब रेज लगातार जा रही है, आर पार चली जा रही है, एक जगह से लौट के आ गई। तो हमने कहा इसका मतलब यहाँ से टकरा के रे वापस आई है, और हमारा जो सेंसर लगा था उस कैमरे में या उस सैटेलाइट में, उसने सेंस किया कि ये वाली रे वापस लौट के आई है जो लोहे से टकरा के वापस आती है। तो हमने कहा इसका मतलब इस जगह पे लोहा था, तो लोहा था यानी कि अब अब हमने आइडिया लगाया कि ये किस दौरान का कार्यक्रम है। बोले ये वो दौरान है जहाँ पर ये फलां स्टेट के ऊपर से गुजर रहा था, फलां प्लेस की वजह पर से गुजर रहा था। तो हमने एक आइडिया लगा लिया कि झारखंड में फलां इलाके में लोहा है। तो हमने वहाँ पर एक हल्का सा हमको आइडिया मिल गया, हमने वहाँ और भी अपना रिसर्च किया तो हमने देखा वहाँ तो बहुत ज़्यादा आयरन ओर है। हमने देखा इसी प्रकार से अलग अलग ओर्स भी हम खोज लेते हैं इसकी सहायता से, ठीक है। तो ये P S L V का हमारा खास वो है, मतलब पी एस एल वी का आपके टेलीविज़न और ये इंटरनेट से कोई मतलब नहीं है, वो केवल पिक्चर भेजता है इसकी सैटेलाइट की, ठीक है। अब पिक्चर में हमको मालूम हो जाता है कि इसे कहीं आतंकवादी आ रहे हैं, हमारे कैमरे बता देते हैं कि आतंकवादी आते हैं, ठीक है। हम पकड़ते नहीं, पकड़ नहीं पाते, पता नहीं क्या होता, हमको तो नहीं मालूम है, ठीक है। लेकिन जिस समय हम दूसरी सरकार में अपोजिशन में होते हैं तो हम कहते हैं भाई देखिए अगर मैं होता तो मैं आतंकवादियों को पकड़ लेता, ऐसे पकड़ के ऐसे कान ऐठे देता। और जब हम पी एम बन जाते हैं तो ये सब हवा हवाई हो जाता है, काम खत्म। ठीक है, नहीं मैं आप सोचते हैं हम क्या कहना चाहते हैं। हाँ, जिस समय हम होते हैं तब लगता है अभी एक कैमरे लगे हुए हैं, इसमें कैमरे लगे हुए हैं, वो कैमरे जब चल रहे हैं और हम उसको देख भी रहे हैं कि यहाँ पर ये आदमी जा सकता है, तो हम कैसे नहीं पकड़ सकते उनको। तो आपको मालूम है इस इस इलाके से कोई व्यक्ति नहीं निकल सकता और हमारे कैमरे ने कैप्चर कर लिया उस आदमी को। फिर अब तो आप जूम कैमरे लगा सकते हैं ना भाई, चलिए सैटेलाइट की बात छोड़ दीजिएगा आप, वो जूम दूसरा वाला, हमारा वाला जूम नहीं जो हो रहा है, मतलब बहुत हाई फाई कैमरे हम लगा सकते हैं बड़ी हाइट पर, वो पिक्चर लेते रहते हैं। जब पिक्चर हमने ले लिया कि ये इस इलाके में ये आदमी जा रहा है, तो हम उसको टारगेट नहीं कर सकते। कर सकते तो कर सकते तो आ कैसे जाता हमारे अंदर, कैसे आ सकता भाई? ये हम वही हम इसलिए बोल रहे हैं कि हम गवर्नमेंट में नहीं है, जाएंगे तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम क्या होगी वो तो वो जाने। ठीक है, तो ये आपकी पी एस एल वी का कार्यक्रम है, समझ में आ गया।